Hello everyone, this is my channel spicy aroma. Welcome back to my channel spicy aroma. मैं हूं Sudha tiwari और आज की वीडियो में है ख़ास रेसिपी ब्रेकफास्ट के लिए या फिर इवनिंग tea time snacks के लिए। कच्चे चावल के साथ और ठंडियों में बहुत सारे मेथी के पत्ते मार्केट में आने ही लगे हैं, तो मेथी के ताज़े पत्ते इसमें डाल के उसका जो फ्लेवर आने वाला है इस mangodi में बहुत ही डिलीशियस होने वाला है। तो कच्चे चावल भिगो देने हैं, थोड़ी सी उसके साथ उड़द की दाल भिगोनी है। बिल्कुल क्रिस्पी बने हैं, आप आवाज़ सुन रहे होंगे। तो बिल्कुल कच्चे चावल और मेथी के फ्रेश पत्ते इसमें डाल के बहुत ही टेस्टी लजीज मंगोड़े बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। इसके लिए दो घंटे पहले उड़द की दाल, ठंडी का मौसम है तो मेरे ख्याल से ब्रेकफास्ट में बनाने जा रहे हैं तो ओवरनाइट ही कर दे। तो इसमें छिलके वाली उड़द की दाल भिगो ली है और ये थोड़े से कच्चे चावल भिगो के रख लिए हैं, जो भीगने के बाद हाफ कप है और उड़द की दाल भी मैंने उतनी ही ली है। तो इन भीगे हुए दाल और चावल को ग्राइंड कर लेंगे बिल्कुल as a puree, as a paste, not puree, paste. थोड़ा सा पानी डाल के और इसमें अच्छा फ्लेवर देने के लिए थोड़ा सा अदरक और दो से तीन लहसुन की कलियाँ डालेंगे, हल्का सा पानी डालेंगे ताकि ये अच्छे से ग्राइंड हो सके और एक अच्छा सा पेस्ट हमें मिल सके। तो ग्राइंड कर लेते हैं और यहाँ पर हमारा चावल, दाल, अदरक, लहसुन जो हमने मिलाया उसका बिल्कुल पेस्ट तैयार होके मिल गया है। थोड़ी सी कंसिस्टेंसी ढीली है तो इसमें बेसन भी ऐड करूँगी। यहाँ पर एक टीस्पून जीरा ऐड किया है, हरी मिर्च ऐड की है, चिल्ली फ्लेक्स ऐड कर दिया है वन टीस्पून और यहाँ पे स्वाद के हिसाब से नमक डाल देंगे। कटे हुए बारीक प्याज इसमें ऐड कर देंगे। और ये है एक मीडियम साइज़ के fresh मेथी के पत्ते जिसे बारीक काट के आप इसमें बिल्कुल ऐड करिए। थोड़े से फ्रेश कटे हुए धनिया के पत्ते भी ऐड कर सकते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आने वाला है इस mangodi का। इसमें एक और अच्छा सा फ्लेवर और बाइंड आ सके तो यहाँ पे हाफ कप के बराबर फाइन बेसन ऐड करेंगे, ग्राम फ्लोर थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे विदाउट लम्स। थोड़ा सा अच्छा सा कलर लाने के लिए वन फोर्थ टी स्पून आप हल्दी डालेंगे ताकि एक लाइट अच्छा सा येलो कलर आ सके। अच्छे डाइजेशन के लिए यहाँ पे one fourth teaspoon asafoetida powder add किया है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। यहाँ पे डाल रही हूँ मैं बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा नहीं बेकिंग पाउडर। और आप देख रहे हैं मैंने बिल्कुल वन फोर्थ टी स्पून ऐड किया है। इसे एक्टिवेट करने के लिए थोड़ा सा नींबू निचोड़ दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे आपके मंगोड़े इंस्टेंट अच्छे से फ्लफ़ी और जालीदार बनेंगे, सॉफ्ट बनेंगे। ऊपर की लेयर क्रिस्पी रहेगी क्योंकि हमने इसमें चावल का बैटर यूज़ किया है और बेकिंग पाउडर डालने की वजह से बहुत ही जालीदार और सॉफ्ट बनेंगे अंदर से। यहाँ अच्छे से हीट आने लगी है, रिफाइंड ऑयल डालेंगे जिससे आप इसे डीप फ्राई कर सकें। और एक चम्मच लेंगे और एक चम्मच भर के टेबल स्पून आप इस तरह से स्पेस बनाते हुए गोल मंगोड़े डालते जाएंगे। मंगोड़ों का शेप कोई फिक्स नहीं होता है कि बिल्कुल गोल ही होता है, वो थोड़ा सा अनइवन शेप में होता है मंगोड़े। और बस इसे मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए गोल्डन क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे।
तो यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट कलर आ चुका है, मंगोड़े अच्छे से अंदर तक पक चुके हैं, ऊपर से भी कलर बहुत अच्छा आया है। इसे नैपकिन पेपर पर निकाल लेंगे और ताकि इसका जो एक्सेस ऑयल है वो एब्जॉर्ब हो सके। ऐसे ही बचे हुए बाकी बैटर के साथ हम मंगोड़े तैयार कर लेंगे। तो बस यहाँ पर सारे मंगोड़े बनके तैयार हो गए हैं। इसे मैंने ब्रेकफास्ट में बनाया है और इसे आप किसी भी घर की बनाई हुई चटनी के साथ या फिर रेडीमेड सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। अंदर से आप इसका देख रहे हैं, बिल्कुल जालीदार बना है। आवाज़ सुन सकते हैं, बिल्कुल क्रिस्पी आवाज़ आ रही है। तो ऊपर की लेयर काफ़ी क्रिस्पी है, अंदर की सॉफ्ट है। आपको ये मंगोड़े बिल्कुल पसंद आएंगे और मेथी के पत्ते आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो इस ठंडी में आप भी बनाइए ब्रेकफास्ट में, संडे को धूप में बैठ के एंजॉय कर सकते हैं कॉफ़ी और चाय के साथ, या फिर इवनिंग एज ए स्नैक्स ले सकते हैं इवनिंग की कॉफ़ी या चाय के साथ, या बच्चों को छोटी सी भूख लगी हो तो फटाफट इस रेसिपी को दोपहर में भिगो के रख लें और शाम को ग्राइंड करके इस तरह के मंगोड़े आप बना सकते हैं। बच्चों के हेल्थ के लिए भी अच्छा है और बच्चे खुश भी हो जाएंगे। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। आगे ऐसी बहुत सारी रेसिपीज़ पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन बटन प्रेस करें ताकि आपको आगे आने वाली नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन मिल सके। मिलती हूँ अगली वीडियो में नई रेसिपीज़ के साथ। Bye bye.